Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Raju Sharma and I am the founder of ASPD American Skills and Personality Development. अगर आप लोगों ने मेरे कुछ वीडियोस देखे हैं लास्ट, तो मैं आपको बता दूं कि मैंने J1 वीज़ा इंटरव्यू के बारे में बात किया है, J1 hotel interview के बारे में बात किया है और आज जो मैं बात करने वाला हूं वो है J1 sponsor interview के बारे में। देखिए, जो स्पॉन्सर्स होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंस रखते हैं इस पूरे प्रोसेस में और उसका रीज़न ये है कि उनको जो है ये अथॉरिटी रहता है, उनके पास ये लाइसेंस है जो डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट ने उन्हें दिया है और वो जो है वो D S two zero one nine जो कि वीज़ा डॉक्यूमेंट्स होता है वो वो इशू कर सकते हैं। तो आपको बता दें, ये स्पॉन्सर का रोल जो है सिर्फ वीज़ा डॉक्यूमेंट्स तक ही सीमित नहीं है। इसके अलावा बता दूं कि जितने भी डॉक्यूमेंट्स इस प्रोसेस में लगते हैं, चाहे वो आपके कॉलेज के सर्टिफिकेट हो या वर्किंग एक्सपीरियंस हो या जो भी डॉक्यूमेंट्स, वो सब वेरिफिकेशन, स्क्रूटनी करना, ये काम स्पॉन्सर का होता है। और उसके बाद जो है स्पॉन्सर ये देखते हैं कि आपका जो मोटिव है यूएस आने के पीछे वो बिल्कुल सही है और आप सच में जो है वो इंटर्नशिप करने के लिए ही आ रहे हैं यूएस में। एक तरह से आप बोल सकते हैं कि वो यूएस का जो J1 process है वो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस का काम स्पॉन्सर करते हैं। और देखिए, स्पॉन्सर जो होते हैं वो जैसे मैंने कहा कि ट्रेनिंग प्लान भी इशू कराना उनका काम है, D S two zero one nine भी इशू कराना उनका काम है। और जो है कि आप जब वहाँ पे इंटर्नशिप कर रहे हैं तो पूरे एक साल के दौरान या छः महीने के लिए आप जो भी ड्यूरेशन के लिए आप जा रहे हैं, एक गार्जियन की तरह वो वहाँ पे रहते हैं। आपको जो है मंथली चेक इन करके आपको हर रिपोर्ट उनको देना होता है, आपकी प्रॉपर्टी में क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा। अगर किसी भी तरह का संकोच है तो आप वो भी बता सकते हैं उनको। तो स्पॉन्सर जो है एक तरह का जो है पूरी गाइडेंस जो है उनकी रहती है। आप एक बार यूएस पहुंच जाएं उसके बाद, या फिर पहले भी रहती है, पर पहले जो है हम यहाँ पे रहते हैं तो इसीलिए सारा जो प्रोसेस होता है वो एजेंसी के थ्रू ही होता है। एक बार आप यूएस पहुँच गए वहाँ पे भी हम लोग रहेंगे और आप चाहें तो स्पॉन्सर्स के साथ भी डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं। देखिए, जो स्पॉन्सर्स जो इंटरव्यू लेते हैं, मैं आपको बता दूं, पहले तो या तो स्पॉन्सर इंटरव्यू होता है, फिर होटल इंटरव्यू होता है। बहुत टाइम पे ऐसा होता है कि पहले होटल इंटरव्यू हो गया फिर स्पॉन्सर इंटरव्यू होता है, पर ये जो स्पॉन्सर इंटरव्यू है ये मैंडेटरी है आपको देना। इसका रीज़न ये है कि स्पॉन्सर के कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो वो क्लैरिफाई आपसे आपसे जो है वो करना चाहते हैं। और जैसे कुछ क्वेश्चंस है कि वो आपसे पूछ लेंगे कि why do you want to come to USA, आप तो किसी और कंट्री में भी जाके इंटर्नशिप कर रहे थे तो आप पर्टिकुलरली यूएस में क्यों आना चाहते हैं। तो वहाँ पे आपको जो है बहुत ही सतर्कता से आपको जवाब देना है, क्योंकि उनको अगर थोड़ा भी ऐसा भनक लगे कि आप जो है यूएस आ रहे हैं किसी और मोटिव से, या आप अगर पैसे कमाने के लिए जा रहे हैं वहाँ पे, अगर ऐसा उनको लगता है तो आपका एप्लीकेशन जो है वो then and there decline कर देंगे।
क्योंकि देखिए ये जो स्पॉन्सर ऑर्गेनाइजेशन होते हैं ये सिर्फ पैसे कमाने के लिए वहाँ पे नहीं बैठे हैं। जैसे मैंने कहा कि फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस इनका है, तो ये ऐसे किसी को भी एंट्री नहीं करने देंगे यूएस में जो इनके प्रोग्राम के लिए अच्छा ना हो। तो इसीलिए ये स्पॉन्सर इंटरव्यू जो होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है। जो स्पॉन्सर इंटरव्यू होता है वो 10 से 15 मिनट का होता है और इस इंटरव्यू में जो क्वेश्चंस पूछते हैं जनरल क्वेश्चंस ही होता है, tell me something about yourself, फिर पूछ, पूछा जाएगा कि why do you want to come to USA, फिर आपसे जो है आप जिस डिपार्टमेंट के लिए अप्लाई किए हैं डिपार्टमेंट रिलेटेड क्वेश्चंस भी ये पूछते हैं, ताकि इनको इस चीज़ की सेटिस्फैक्शन हो जाए कि नहीं आप जो हैं इस फील्ड में नॉलेजेबल हैं और आपको अगर किसी होटल में प्रेजेंट किया जाए तो जो है कि होटल आपको एक्सेप्ट करे। इसीलिए स्पॉन्सर इंटरव्यू बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। और आपको बता दें कि हमारी जो पूरी टीम है वो इस प्रोसेस को बहुत अच्छे से समझती है और हम जो हैं उसको गाइड करते हैं। जो भी स्टूडेंट्स हमारे जो हैं स्पॉन्सर इंटरव्यू जब स्केड्यूल होता है तो हम उनको गाइड करते हैं और उसमें बताया जाता है डूज एंड डोंट्स कि आपको क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है, स्पॉन्सर्स को क्या पसंद आएगा क्या नहीं आएगा। तो ये सब में जो है गाइडेंस हमारी तरफ से दिया जाता है। तो और मुझको उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है। अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियोस जो है वो इन्फॉर्मेटिव है, आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे वीडियोस के साथ मैं फिर मिलते रहूँगा। Thank you so much for watching.